हर गाड़ी पे तीन महिनी की वारेंटी है आठाट लाग किलोमेटर टोयटा का एंजन का कोई दिक्ता भी यह 18-20 का एवरेज देती अरे आदमी सुराही और मटका खरीन दे जाता है तो भी उसको ठोक के बजा के देखता है यह वाइपर वगरा डिफॉगर यह सब कुछ आप वीडियो में आपका स्वागत है आज हम आपको लेकर आए हैं न्यूपाल मोटर्स में यहाँ पर आपको टेड़ से दो लाग के बजट में सांधार सांधार गाड़ियों की डिल यहाँ के प्राउड ओनर से मिलते हैं और उनसे लेते हैं गाडियों की ठेटेर नमस्कार यह Hyundai की i20 है जे किता चली हुई कौन सा मॉडल है यह 78,000 चली है फर्स्ट ओनर है 2015 मॉडल गाड़ी है 2015 मॉडल गाड़ी किते में इसकी फाइनल डील देंगे यह दील हम आपको दे देंगे पांच लाख पचास जार रुपए की नेक्स्ट गाड़ी कौन सी है यह 2019 मॉडल 2019 मॉ यह 76,000 चली है फर्स्ट ओनर गाड़ी है यह जब तक तसल्ले नहीं कराएंगे अरे आदमी शुरही और मटका खरीदे जाता है तो भी उसको ठोक के बजा के देखता है यह तो आप गाड़ी लाख रुपे की गाड़ी खरीद रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि जो विश काम कायम रखते हैं उसी पर ही कस्टमर हमारे पास दुबारा आता है चलिए फाइनल डील इसकी बता है कि यह गाड़ी हम दे देंगे 6,75,000 रुपे की पूरा भीमा है कॉम्प्री हम से ठीक है और फस्ट रोनल गाड़ी है 2009 मोडल की गाड़ी है 2009 मोडल की गाड़ी है 2009 मोड थेंगे कुछ इस दिए चलिए अगली गाड़ी कौन सी है अपने हाँ 2014 मोडल पोलो कितना चली हुई यह कौन सा ओनर यह गाड़ी चली है 92,000 कौन सा ओनर है second owner second owner बतलब कोई दिक्कत तो नहीं कोई दिक्कत निए कोई दिक्कत निए नीट पूरी वाइड कलर की गाड़ी ह हाइलाइन टॉप मॉड़ल, किते वे फाइनल लेढ ले लिस्केश, इस गाड़ी में झार लाथ रुपे कीा 얼마나 Сब्सक lure you यह बिस गॉडल फॉल है, 2017 कितना चलिंग हूई है? यह गाड़ी चलिए अठारक रावन डजार यह कौन सा ओनर है, कितना मैलेज यह दे देती होगी यह 18-20 कावरेज देती है 18-20 कावरेज और यह गाड़ी यह 1.5 हाइलाइन जीटी है ठीक है इसमें जितना गाड़ी ते चलती है उतना ज्यादा रोड पे ग्रिप इसकी बेटर हो जाती है इसकी हाइस स्पीड जो मीटर पे है वो इवन फॉर फार्चूनर वगेरा भी नहीं है 240 तक गाड़ी मीटर पे हाइस इसकी टॉप स्पीड है अला फार्चूनर से ज्यादा गाड़ी में इसमें पावर है ओड़ी इंजन होता है वोक्सवेगन ओड़ी एक ही चीज है और गाड़ी यह आपके चैनल के माद्या से हम दे देंगे पांच लाग पचास जार मात्र 28,000 चली हुई गाड़ी क्यों 28,000 केवल 28,000 चली ऑल ओरीजिनल बंपर भी टच अब नहीं है अच्छा बंपर भी टच अब नहीं है वेंटिलेटिट सीट्स वाली टॉप मॉडल गाड़ी है कौन सा ओनर है फिर्स्ट ओनर फिर्स्ट ओनर है डॉट्टर की गाड़ी है लखनू नंबर ब्लाक कलर संरूफ फर्स्ट ओनर 28,000 चली ऑफ चेक कराएंगे अंड़ परसंट आप चेक कराईए औरिजिनल कंपनी की टायर है जो गाड़ी के साथ के टायर है कित्ते में इसकी फाइनल दसलाग पचास जार रुपे की गाड़ी यह देती है वोई 14-15 के एफरिज देती है टॉयटा की गाड़ी है टॉयटा इंजन जो है सिरफ 29,000 चला है 8-8,000,000 किलो मेटर टॉयटा की इंजन का कोई दिक्त अब बानबे 1,000 किलो मेटर के अलिजिन रमा होता इसका इंजन रमा होता है गाड़ी और गाड़ी बहुत र इसकी फाइनल डील बताएं भाईयों यह गाड़ी हम दे देंगे 8,50,000 अब यह है निसान की माइक्रा निसान की माइक्रा इसकी डिटेल दीजिए कौन सा मॉडल है कितना चली है यह गाड़ी चली है 90,000 किलोमेटर 90,000 फर्स्ट टॉनर गाड़ी है टॉप मॉडल पीछे 2010 मॉडल गाड़ी है 2010 चली हुई है यह गाड़ी चली है 90,000 किलोमेटर 90,000 सबसे बड़ी खास बात यह है यह डीजल की गाड़ी है कम से कम 25 केवरेज एती है 25 केवरेज आन हाइवे ओन हाइवे क्या शेहर पे 25 केवरेज देगी आपको यह जिसे पेंट यह किया हुआ तो य आशेरी मिलेगी ठीक है 2 गाड़ी है सेकेंड ओनर गाड़ी है गाड़ी हम दे दें के मातर 1,75,000,000 डीजल की गाड़ी कितनी गाड़ी ओं का कलेक्षन अपने रहता है 50 से 60 गाड़ी ओं का चली इसकी डिटेल दीजे यह हॉन्डा की जैज है हॉन्डा के चली है कों सा प्र अगें इस गाड़ी में खास बात यह है कि 25 से कम का अवरेज नहीं देगी डिजल में अच्छा है और हॉंडा की गाड़ीया जो हुती है अपनी समूत नस के लिए जानी जाती है बहुत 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 चलने में एकदम comfort नहीं आप पानी का गिलास जैसे भरके रख दीजे चलके गानी ये खासियत है Honda की वाइब्रेशन होता ही नहीं इसकी फाइनल डील बताए अपने भाईयों को ये गाड़ी हम दे दें के तीन लाग पिचासी जार हो किती सारी गाड़िया आपने दिखाई हमारे भाईयों को जी जी एक्जेक्ट लोकेशन बताएं अपने यहां की कौन से लोकेशन निराला हर गाड़ी पे तीन महीने की वारंटी है तीन महीने की वारंटी एंजिन गियारबक्सा बैटरी अपने यहां कौन से मॉडल से गाड़िया फाइनेंस हो जाती है दो दिक्कत नहीं पतलब अगर एक डेर लाक की गाड़ी है तो हमारे भाई कितना डाउन पेमेंट दे क्वाइनेंस के लिए कौन कौन से डाकूमेंट लगते हैं या तो आई टी आर चाहिए या खतवनी चाहिए और बाकी बिजली का बिल पाइन अधार बैंक स्टेट्मेंट अपने हां कोई दिन आफ तो नहीं होता है कोई दिन सातो दिन वर्किंग है कोई दिन आफ नहीं है सातो दिन वर्किंग है जी चलिए ऐसे ही कलेक्शन के साथ मिलते हैं दोवारा नमस्कार